एम्बुलेंस की कालाबाजारी करने के आरोप में फंसा छपरा सांसद राजीव प्रताप रूडी की अविलंब गिरफ्तारी और माननीय पूर्व सांसद सह जाप सुप्रीमो पप्पू यादव पर किए गए फर्जी मुकदमे वापस लेने की मांग को लेकर आज जन अधिकार छात्र परिषद Madhepura के द्वारा अपने निजी आवास पर एक दिवसीय विरोध प्रदर्शन किया गया। मौके पर जिला अध्यक्ष रोशन कुमार बिट्टू एवं विश्वविद्यालय अध्यक्ष अमन कुमार रितेश ने कहा कि कोरोना काल में जितनी भी मृत्यु हुई है छपरा सारण में, उसकी पूरी जिम्मेदारी भाजपा सांसद राजीव प्रताप रूडी की है। आज जहां बिहारवासी अपने परिजनों को बेबसी में अस्पताल ले जाने के लिए साइकिल, रिक्शा, टमटम का इस्तेमाल कर रहे हैं, वहीं ये जल्लाद भाजपा का सांसद एम्बुलेंस से बालू ढोने का काम कर रहा है। और जब इसका पर्दाफाश जन अधिकार पार्टी के संरक्षक पप्पू यादव के द्वारा किया जाता है, तब उनकी आवाज़ को दबाने के लिए उन पर फर्जी मुकदमे करवाए जाते हैं। अगर जल्द से जल्द राजीव प्रताप रूडी पर 302 का मुकदमा दर्ज कर गिरफ्तारी नहीं होता है, उन्हें जेल नहीं भेजा जाता है और पप्पू यादव पर से बिहार सरकार ये फर्जी मुकदमे वापस नहीं लेती है तो हम आगे और बड़ा आंदोलन पर बाध्य होंगे। मौके पर छात्र नेता पिंटू यादव और युवा अध्यक्ष गोपी कृष्ण उर्फ वीडियो ने कहा कि इस एक तो चोरी ऊपर से सीनाजोरी, ये बिहार सरकार गुंडागर्दी शासन और जिस तरह से जाप सुप्रीमो पप्पू यादव पर झूठा मुकदमा दर्ज कर छपरा जिले के हिटलरी शासन के हिटलर पुलिस द्वारा किया गया, जो दुर्भाग्यपूर्ण है। पप्पू यादव ऐसे डरने वाले नहीं हैं। मौके पर सामंत यादव, निगम सिंह, अजय कुमार, मोहम्मद सलाम, अविनाश सिंह उर्फ बिट्टू, संजीत आर्या, सुमन भगत, कार्यालय उप सचिव शैलेंद्र कुमार, युवा रंजन, लल्टू कुमार, सुशील कुमार, रामप्रवेश यादव, राजू कुमार, मन्नू आदि दर्जनों ने विरोध किया।